नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप कंप्यूटर में कुछ नया सीखना चाहते हैं, कंप्यूटर में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम nested list या multilevel list को सीखने वाले हैं। HTML जो है वह आपको तीन बेसिक टाइप की लिस्ट बनाने की सुविधा तो देता है, Ordered list, unordered list या Definition List. इन सभी लिस्ट को हम अपनी प्रीवियस वीडियोस में सीख चुके हैं, लेकिन आप सभी प्रकार की लिस्ट को मिलाकर एक nested list भी तैयार कर सकते हैं। nested list को multilevel list भी कहा जाता है। nested list या multilevel list क्या होती है? जब आप एक लिस्ट के अंदर कोई दूसरी लिस्ट बना देते हैं तो उसे कहा जाता है nested list या multilevel list. जब एक लिस्ट के अंदर किसी दूसरी लिस्ट को बना दिया जाता है तो उसे क्या बोलते हैं हम? multilevel list या फिर nested list. मतलब list within list, list within list क्या कहा जाता है? nested list कहा जाता है। तो आज की वीडियो में हम multilevel list को बनाना सीखने वाले हैं। पहले हम समझ लेते हैं कि nested list या multilevel list होती क्या है, उसके बाद उसको एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से समझते हैं। जब एक लिस्ट के अंदर किसी दूसरी लिस्ट को बनाया जाता है तब उसे nested list कहते हैं। यह list OL tag, UL tag से बनाई जा सकती है। आपने जो OL tag मतलब Ordered List पढ़ी, UL tag मतलब अनऑर्डर्ड लिस्ट पढ़ी, उनको मिलाकर आप कोई भी nested list या multilevel list बना सकते हैं। इसका यूज करने का सिंटैक्स क्या है? जैसे कि मैंने एक Ordered List बनाई जिसको लास्ट में क्लोज किया। Ordered List के अंदर पहला लिस्ट आइटम मैंने दिया, फिर इस लिस्ट आइटम के अंदर एक और Ordered List मैंने बना दी और इस Ordered List के अंदर एक आइटम दे दिया। यह हमारा अंदर वाला OL tag बंद है और यह हमारा मेन OL tag बंद है। मतलब एक लिस्ट के अंदर जब दूसरी लिस्ट बनती है तो उसे कहा जाता है nested list या फिर multilevel list. आज के प्रोग्राम में हम यह एग्जाम्पल लेकर एक nested list बनाने वाले हैं। यहां पर हमने एक हेडिंग दी है कंप्यूटर। कंप्यूटर के अंदर दो पार्ट होते हैं, एक सॉफ्टवेयर एक हार्डवेयर। तो हमारी जो मेन लिस्ट है वह है सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर की। यह मेन लिस्ट है जिसमें हमने नंबरिंग प्रिंट करी है वन और टू। लेकिन सॉफ्टवेयर के अंदर अपनी लिस्ट है जिसमें है वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, और हार्डवेयर के अंदर अपनी लिस्ट है जिसमें है माउस, कीबोर्ड और प्रिंटर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह एक nested list है या multilevel list है। मल्टी लेवल क्यों? इसमें पहला लेवल है सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का, दूसरा लेवल है Word, Excel, PowerPoint, mouse, keyboard, printer का। तो यह कहलाती है हमारी multilevel list या फिर nested list. इसके लिए आप OL tag का, UL tag का, किसी भी टैग का यूज कर सकते हैं। तो अभी हमने nested list को या multilevel list को इंट्रोडक्शन के रूप में समझा, उसका सिंटैक्स समझा। अब चलते हैं विजुअल स्टूडियो कोड पर और multilevel list को क्रिएट करके देखते हैं।
तो अब हम अपने विजुअल स्टूडियो कोड में आ गए हैं, जहां पर हम एक multilevel list को क्रिएट करने वाले हैं। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट फोल्डर में, HTML फोल्डर में एक न्यू फाइल को ऐड करेंगे। उसके लिए हम add file new file option पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर हम आज का जो प्रोग्राम बनाने वाले हैं वह nested list के लिए बनाने वाले हैं। तो हम अपने प्रोग्राम का नाम भी दे देते हैं nested list dot H T M L. हमारे प्रोजेक्ट में, हमारे फोल्डर के अंदर एक नया प्रोग्राम ऐड हो गया है nested list dot H T M L के नाम से। यहाँ पर आपको अपने सभी बेसिक टैग को लगाना है, जैसे कि पहला टैग होता है हमारा HTML टैग, जो कि एक रूट टैग होता है। सेकंड टैग हम यहाँ पर यूज करते हैं हेड टैग, जो कि आपके पेज से संबंधित मेटा डेटा को स्टोर करता है। थर्ड टैग हम यहाँ पर लगाने वाले हैं टाइटल टैग, जो कि आपके वेब पेज का एक टाइटल सेट करता है। यह टाइटल आपको वेब ब्राउजर के टाइटल बार में डिस्प्ले किया जाता है। तो आज का जो हमारा प्रोग्राम है वह है nested list के लिए। तो हम अपने पेज का जो टाइटल है वह भी दे रहे हैं nested list. इसके बाद आप टाइटल टैग को क्लोज करें, देन हेड टैग को क्लोज करें। अब हमें बॉडी टैग को ओपन करना है। बॉडी टैग को मैंने ओपन किया, बॉडी टैग नीचे अपने आप क्लोज हो गया। अब हमें यहाँ पर लिस्ट को तैयार करना है। तो सबसे पहले हमने एक हेडिंग दी थी कंप्यूटर। हेडिंग के लिए हमने हेडिंग टैग्स को पढ़ा है एच वन से लेकर एच सिक्स तक। तो हम यहाँ पर कंप्यूटर जो हेडिंग है उसको एच टू टैग में दे रहे हैं, मतलब हेडिंग टू में दे रहे हैं। यह हमारी हेडिंग हो जाएगी। अब इस हेडिंग के नीचे हमें एक multilevel list तैयार करनी है। multilevel list में जो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर था उसमें नंबरिंग थी वन और टू। वन और टू मतलब वह एक Ordered List है। तो हम पहला टैग लगाएंगे ol tag. ol tag नीचे ऑटोमेटिक क्लोज हो जाएगा। यह हमारी मेन लिस्ट होगी। मेन लिस्ट मतलब हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की। तो मेन लिस्ट के अंदर हमारा पहला एल आई लगेगा। एल आई मतलब लिस्ट का आइटम। हमारी लिस्ट में जो पहला ऑप्शन था, पहला लिस्ट आइटम था, वह क्या था? सॉफ्टवेयर। और दूसरा आइटम क्या था हमारा? हार्डवेयर। लेकिन दूसरा आइटम देने के पहले हमें सॉफ्टवेयर के अंदर एक और Ordered List बनानी है, तो हम दूसरा एल आई बाद में लगाएंगे। जो सॉफ्टवेयर के अंदर की लिस्ट थी उसको तैयार करेंगे। और सॉफ्टवेयर के अंदर जो लिस्ट थी वह थी वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट की, जिसमें नंबरिंग आ रही थी ए बी सी डी। तो हम यहां पर ol tag को लगाएंगे। ol मतलब Ordered List, और इसका टाइप क्या दे देंगे? अब हम टाइप दे देंगे ए। ए का मतलब क्या है? अब हमारी जो नंबरिंग आएगी उसमें जो नंबरिंग होगी वो अल्फाबेटिकल होगी, मतलब ए बी सी डी। ठीक है, तो हमने यहां पर सॉफ्टवेयर के अंदर एक और ol tag को लगाया। और ol tag के अंदर कौन-कौन से सॉफ्टवेयर थे हमारे? वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, उनको हम एल आई में टाइप करेंगे। तो पहला सॉफ्टवेयर था हमारा वर्ड, यह सॉफ्टवेयर के अंदर पहला एल आई हो गया। दूसरा था एक्सेल, यह हमारा सॉफ्टवेयर के अंदर दूसरा एल आई हो गया, और तीसरा था हमारा पावर पॉइंट। तो हमने यहाँ पर एक multilevel list बनाई है जिसमें मेन हेडिंग है कंप्यूटर, कंप्यूटर के अंदर पहला लिस्ट आइटम है सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर के अंदर तीन एल आई थे, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट। यह हमारी जो सॉफ्टवेयर के अंदर वाली लिस्ट है वह तैयार हो गई। अभी हमारा मेन ओएल ये चल रहा है। अब हम इस सॉफ्टवेयर के अंदर वाले ओएल को क्लोज करेंगे और नेक्स्ट एल आई टैग लगाएंगे। यह एल आई टैग जो होगा यह हमारे मेन ओएल के अंदर आएगा। दूसरे एल आई में हमें क्या देना था, हार्डवेयर। दूसरी हेडिंग हमारी क्या थी, हार्डवेयर। यहां पर हम एल आई टैग को क्लोज कर देंगे। यह हमारी मेन हेडिंग हो गई, मेन लिस्ट की दूसरी हेडिंग हो गई। पहली थी सॉफ्टवेयर, दूसरी हो गई हार्डवेयर। अब हार्डवेयर के अंदर भी हमने एक ऑर्डर लिस्ट बनाई थी जिसमें था माउस, कीबोर्ड और प्रिंटर। तो उसको बनाने के लिए हम फिर से ol tag लगाएंगे और उसमें जो नंबरिंग थी वह थी अल्फाबेटिकली, तो हम यहाँ पर कैपिटल ए दे देते हैं। मतलब जो माउस, कीबोर्ड और प्रिंटर है उसमें जो नंबरिंग आएगी वह अल्फाबेटिकली आएगी। अब हार्डवेयर के अंदर जो जो हार्डवेयर हैं उनके आप एल आई लगा दीजिए। तो पहला हार्डवेयर था हमारा माउस, यह हार्डवेयर के अंदर आएगा। सेकेंड एल आई था हमारा कीबोर्ड, तो हम यहाँ पर अपना सेकेंड एल आई दे देते हैं। थर्ड एल आई था हमारा प्रिंटर, लिस्ट का तीसरा ऑप्शन क्या था, प्रिंटर। तो हमने यहां पर तीनों को टाइप कर दिया। अब आप इस लिस्ट को ध्यान से समझ लीजिए। पहले मैंने एक हेडिंग दी जो कि एच टू टैग में दी है, कंप्यूटर। इसके अंदर ऑर्डर लिस्ट बनाई है। यह ऑर्डर लिस्ट लास्ट में क्लोज है, यहां पर यह ol tag लास्ट में क्लोज है। इस ol tag के अंदर एक एल आई है कौन, सॉफ्टवेयर। दूसरा एल आई कौन है, हार्डवेयर। लेकिन सॉफ्टवेयर के अंदर अपनी एक ओएल लिस्ट बनी है, ऑर्डर लिस्ट बनी है, जिसमें तीन एल आई हैं, वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट। जबकि हार्डवेयर के अंदर भी एक ऑर्डर लिस्ट बनी है जिसमें तीन एल आई है, माउस, कीबोर्ड, प्रिंटर। इसके बाद हम अपने बॉडी टैग को क्लोज करेंगे, लास्ट में html टैग को क्लोज करेंगे, प्रोग्राम को सेव करते हैं और प्रोग्राम को रन करके देखते हैं। राइट क्लिक करेंगे, ओपन विथ लाइव सर्वर पर क्लिक करेंगे। कुछ ही समय में हमारा लाइव सर्वर ऑन होगा और हमें प्रोग्राम का आउटपुट डिस्प्ले किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं यह हमारी multilevel list या nested list का आउटपुट है, जिसमें हमने एक हेडिंग दी थी कंप्यूटर एच टू टैग से, तो यह हमारी हेडिंग प्रिंट हो गई। फिर हमने एक Ordered List बनाई थी जिसका पहला आइटम था सॉफ्टवेयर, दूसरा आइटम था हार्डवेयर। सॉफ्टवेयर के अंदर तीन ऑप्शन दिए थे, वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट। हार्डवेयर के अंदर तीन ऑप्शन दिए थे, माउस, कीबोर्ड और प्रिंटर। हमने टाइटल टैग में जो टाइटल दिया था nested list, वह हमें टाइटल बार में शो किया जा रहा है। तो यह होती है nested list या multilevel list, मतलब एक लिस्ट के अंदर दूसरी लिस्ट बनाना। आप ol tag, ul tag को मिलाकर किसी भी प्रकार की एक nested list बना सकते हैं। आप इस लिस्ट को प्रैक्टिकली यूज करके देखें। कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।